साल 2024 T20 world cup का साल है, तो बेशक इस साल चर्चा होगी कि क्या virat kohli और rohit sharma T20 world cup का हिस्सा होंगे। लेकिन उससे पहले जो है चर्चा इस चीज को लेकर जोरों पर है कि उससे पहले भारत को अफगानिस्तान के खिलाफ 11 जनवरी से जो तीन टी ट्वेंटी मैच की सीरीज खेलनी है, क्या इस सीरीज का हिस्सा विराट और रोहित होंगे? क्योंकि ये सीरीज ही ये तय करेगा और कहीं ना कहीं ये हिंट देने वाला है कि क्या आगामी जो T20 world cup होना है वहां Virat-Rohit उस सीरीज का, उस विश्व कप का हिस्सा होंगे या नहीं होंगे। लेकिन उससे पहले देश में इस वक्त जो है तमाम चर्चाएं चल रही है अफगानिस्तान सीरीज को लेकर, क्योंकि अब तक जो है हमारे वीडियो रिकॉर्ड करने तक बीसीसीआई ने स्क्वाड अनाउंस नहीं किया अफगानिस्तान सीरीज के लिए, तो चर्चाएं जोरों पर है। लेकिन इस इन सबको लेकर जो है टी ट्वेंटी विश्व कप में rohit sharma और virat kohli क्या खेलेंगे, क्या उनको खेलना चाहिए या नहीं खेलना चाहिए, इस पर जो है Team India के पूर्व दिग्गज और पूर्व क्रिकेटर इरफान पठान ने अपनी एक राय रखी है। और इरफान पठान ने स्टार स्पोर्ट्स पे बातचीत के दौरान क्या कुछ कहा है, आइए एक नजर डालते हैं इरफान, इरफान पठान के उस बयान पे। तो इरफान पठान ने कहा है, व्यक्तिगत रूप से मैं virat kohli को वहां की पिचों पर देखना चाहता हूं। जब हम दो साल पहले की बात करते हैं तो बिल्कुल वह फॉर्म में नहीं थे, लेकिन पिछले आईपीएल और T20 world cup में उनका बल्ला जमकर चला था। दोनों उनके लिए काफी अच्छे टूर्नामेंट रहे थे। जब आप वेस्ट इंडीज और अमेरिका जैसे देश में खेलते हैं तो वहां आपके लिए कुछ पिचें बिल्कुल अनजान होगी। ऐसे में आपको विराट और rohit sharma जैसे <clears throat> अनुभवी खिलाड़ियों की जरूरत होती है। तो यही इरफान पठान बता रहे हैं कि आप इस बार जो है T20 world cup 2024 जो है आपको वेस्ट इंडीज और यूएसए में खेलना है, तो जाहिर सी बात है जो भी यंगस्टर आपकी टीम में, आपके स्क्वाड में वहां पे खेलने जाएंगे, उन्हें वहां के कंडीशन में ढलने में, वहां के पिचों पे कहीं ना कहीं दिक्कत होगी। और ये लोग जो है विराट और रोहित जो आपके साथ है, ये काफी एक्सपीरियंस खिलाड़ी है, तो कहीं ना कहीं आपको इनकी जरूरत पड़ेगी। इसके बाद आगे इरफान कह-, कहते हैं, वर्ल्ड कप में दोनों खिलाड़ी खेलेंगे या नहीं, यह टीम मैनेजमेंट और उनकी फिटनेस पर निर्भर करता है। मैं दोनों को एक साथ फील्ड पर देखना चाहता हूं, खासकर जब rohit sharma अपने फॉर्म में आ चुके हैं और वनडे में काफी रन बना रहे हैं। इस वक्त जो है विराट और रोहित दोनों शानदार फॉर्म में चल रहे हैं, दोनों का फॉर्म इस वक्त वाकई बेहतरीन चल रहा है और कहीं ना कहीं टीम के काम आ सकता है उन दोनों का एक्सपीरियंस जो रहा है विदेशी पिचों पे, वेस्ट इंडीज की कंडीशन में खेलने का जो एक्सपीरियंस रहा है। तो इरफान पठान यही कह रहे हैं, मैं इन दोनों को देखना चाहता हूं आगामी T20 world cup में और कहीं ना कहीं इनका एक्सपीरियंस जो है Team India के काम आ सकता है। इससे पहले भी हमने देखा है कई दिग्गज भी है ऐसा बता चुके हैं कि कहीं ना कहीं यंगस्टर को बेशक आप चांस दो, लेकिन उससे ऊपर एक्सपीरियंस को आपको रखना ही होगा। आप इन दोनों ऐसे दिग्गज महा-, महान प्लेयर को आप बाहर नहीं कर सकते हैं। आप टी ट्वेंटी फॉर्मेट से इन्हें बाहर, खासकर T20 world cup जब चल रहा हो तो उस टूर्नामेंट से बाहर इस वक्त ये हालिया फॉर्म को देखते हुए नहीं कर सकते। बहरहाल इरफान पठान के इस बयान पे आपका क्या कुछ कहना है, आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।